प्यारे विद्यार्थियों, आज हम UPTET 2011 का जो हिंदी का पोर्शन है, उसके जो प्रश्न हैं उनको हम हल करेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, मेरे चैनल Navjal Education Silarpur को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें। ये हिंदी का भाग है UPTET का। प्रश्न इकतीस, बिल्ली छत से कूद पड़ी, तो इसमें कौन सा कारक है? यहाँ अपादान कारक है। बिल्ली का छत से अलग होना पाया जा रहा है, इसलिए यहाँ अपादान कारक है। प्रश्न बत्तीस, नीचे लिखे वाक्य के लिए एक शब्द बनाइए। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे युधिष्ठिर कहा जाता है। शैव कहते हैं, जो शिव की उपासना करता है उसको शैव कहते हैं। प्रश्न चौंतीस, वाचाल कहते हैं। वाचाल जो बहुत बोलता है उसको वाचाल कहते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, उसके अंतर्गत है ये। श्याम धीरे धीरे चलता है, यहाँ धीरे धीरे शब्द क्या है? यहाँ धीरे धीरे शब्द क्रिया विशेषण है। अपमान में उपसर्ग कौन सा है? अपमान में अप उपसर्ग है। दुरवस्था में उपसर्ग कौन सा है? दुर उपसर्ग है। पराजय में परा उपसर्ग है। घुमक्कड़ में कौन सा प्रत्यय है? अक्कड़ प्रत्यय है। प्रत्यय क्या होते हैं? जो किसी शब्द के अंत में लगते हैं उन्हें प्रत्यय कहते हैं। डिबिया में कौन सा प्रत्यय है? ईया प्रत्यय है। भिक्षुक में कौन सा प्रत्यय है? उक प्रत्यय है।
द्विगु समास का उदाहरण कौन सा है? जिस समास का पहला पद संख्यावाची होता है उसको द्विगु समास कहते हैं। नवग्रह द्विगु समास का उदाहरण है। हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पैंतालीस से सैंतालीस तक शब्दों में वर्तनी के अनुसार शुद्ध शब्द का चयन करना है। प्रश्न संख्या पैंतालीस में आनुषंगिक ए वाला विकल्प सही है। प्रश्न छियालीस में बी वाला विकल्प अंत्याक्षरी सही है। प्रश्न सैंतालीस में ए वाला ऑप्शन सुषमा शुद्ध शब्द है। प्रश्न अड़तालीस, बादल का पर्यायवाची पूछा गया है। अंबु पानी का पर्यायवाची है, नीरज और अंबुज कमल का पर्यायवाची, तो यहाँ बादल का पर्यायवाची नीरद होगा। प्रश्न उनचास, इंद्रियों को जीतने वाला जो होता है उसको जितेंद्रिय कहा जाता है। आह आप आ गए वाक्य में आ शब्द क्या है? आ शब्द अव्यय है या अविकारी शब्द है। प्रश्न इक्यावन, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? यहाँ पुल्लिंग शब्द पानी है। प्रश्न बावन, पवन का संधि विच्छेद क्या होगा? पौ जमा मन पवन का संधि विच्छेद होगा। मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? मन जमा रथ, मनोरथ का संधि विच्छेद होगा और ये विसर्ग संधि का उदाहरण है। विद्यार्थी उदाहरण है, किस संधि का उदाहरण है? दीर्घ संधि का उदाहरण है। दिग्भ्रम उदाहरण है, किस संधि का उदाहरण है? दिग्भ्रम व्यंजन संधि का उदाहरण है। प्रश्न छप्पन, आकाश पाताल के बीच लगने वाला ये चिन्ह कौन सा है? ये चिन्ह योजक चिन्ह है। यह नई साड़ी है, वाक्य में नई शब्द है, नई शब्द विशेषण है। साड़ी कैसी है? नई। प्रश्न अठावन, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन करना है। तो यहाँ तत्सम शब्द आमर है।
प्रश्न उनसठ, दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन करना है। तो यहाँ तद्भव शब्द मुंह है। प्रश्न साठ, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ सूर्य का पर्यायवाची यामिनी नहीं है, दिनकर भी सूर्य का पर्यायवाची है, अंशुमाली भी है और रवि भी है। प्यारे विद्यार्थियों, मेरे चैनल Navjal Education Silarpur को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें।